हलो दोस्तों कैसे आप लोग स्वागत हैं आपका साइमआवेज्जू टेक चैनल में तो चलिए चलते हमारी वीडियो की तरफ जहां पर हम कर रहे थे जनराल साइंस के कौस्चन्स को कौस्चन्स की प्रैक्टिस कर रहे थे ठीक है हमारी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबी को बता दूँ आप हमारी साइवाव एजूटेक चनल को आप हमारी साइवाव एजूटेक अप्लिकेशन को डाउनलड करके सबसे पहला कुश्चन है कि सरीर में रखत के ठकके का पता लगाने के लिए उप्योग लिया जाता है याने body में जब blood clotting होती है तो उसका पता कैसे लगाया जाता है किसके through लगाया जाता है तो एक आता है समिस्थानिक sodium 24, समिस्थानिक iodine 131 या समिस्थानिक carbon 14 या समिस्थानिक arsenic 74 ठीक है यह सारे के सारे क्या है हमारे जितने भी elements होते हैं उनके समिस्थानिक है ठीक है अब समिस्थानिक में सबसे पहले अगर हम sodium की आयोडीन की बात करें तो iodine 131 यह घेंगा रोग जो होता है उसके उप्चार के काम में आता है ठीक है यह घेंगा रोग के उप्चार में काम में आता है समिस्थानिक कार्वन 14 के अगर हम बात करें तो यह जो होता है कार्विनिक पधार्तों की आयू के बारे में बताता है समिस्थानिक आर्सेनिक 74 तो यह हमारे क्या बताता है यह तो कार्विनिक पधार्तों की आयू के बारे में बताता है समिस्थानिक आर्सिनिक 74 जो होता है यह tumor का पता लगाता है ठीक है जैसे कि body में जहां पर भी tumor होता है वहाँ पर हम समिस्थानिक आर्सिनिक 74 का प्योग करके tumor का पता लगा सकते हैं अच्छा, अब हमारा क्या समिस्थानी, sodium 24, जो होता है, हमारा blood collecting के बारे में पता लगाता है, ठीक, चलिए, next question की तरब बढ़ते हैं, कि phosphorus ये इस तरीक से लिखा है, phosphorus 31 और 15, ठीक है, में neutronों की संख्या कितनी है, हमें यहाँ पे neutron की संख्या निकालनी है, 15 है, 16 है, 46 है, या 31 ह 15 में phosphorus की संख्या, sorry neutron की संख्या कितनी है, ठीक है, अगर हम यहाँ पे देखें, तो proton की संख्या यहाँ पे अगर हम देखें, तो कितनी हो जाएगी, 15 हो जाएगी, ठीक है, और यहाँ पे हम अगर देखें, द्रभमान, यानि कि mass जो है, वो अगर हम देखें, तो कितना हो ज संख्या बराबर uh proton की संख्या ठीक है proton की संख्या प्लस यहां पे हो जाएगा neutron की संख्या ठीक है क्या हो जाएगा neutron की संख्या that easy product on the game and neutron की संक्या अब внимand संख्या हम है कितनी है thirty-one है बराबर लगाएंगे by proton की संख्या fifteen Golden फिप्टीन है minus में जाएगा मारा प्लस में हो जाएगा हमारा neutron की संख्या, ठीक है, neutron की संख्या, यहाँ पे plus 15 में हमारा proton की संख्या है, तो इस साइड अगर हम लेकर आएंगे, तो क्या हो जाएगा, 31-15 is equal to neutron की संख्या, तो हमारी neutron की संख्या निकल जाएगी कितनी, 31 में से 15 अगर हम कम करेंगे, तो बच्च कितमेंसे कौन सा ऐरोसॉल कोलाइड का उधारन है एनिकि जो गॉलाइड का उधारन है निस 긍स कौन सा ऐरोसॉल ध्यान रखिएगा तो यहां पर देखे दूअ वो गया कोलाइड एक ऐसा मिश्रण होता है जिसमें सूक्ष्म रूप से बिखरे हुए अगुलन्शील कड़ों का पधार दूसरे पधार से निलंबित रहता है, ठीक है? तो यहां पर हम देखें, तो अगर हम देखें, तो अगर हम धारन होगा यहां पर धुआ ठीक है, क्या होगा धुआ हो जाएगा एरोसोल कॉलाइड का एक्जांपल क् परिक्ष्ब्ड माध्यम होता है इसी से मिल के हमारे क्या बन जाते हैं नाम बन जाते हैंएक took परिक्ष्ड माध्यम और एक नाम ठीक है अब जैसे की हगर हम देखें परिक्ष्ड्ड प्रवस्था यानिकि ठोस है यानि कि कोई भी पधार जो है वो ठोस में है ठीक है और उसमें हमारा क्या मिलेगा ठोस ही मिलेगा ठीक ठोस में ठोस अगर हम मिलाएंगे तो हमारा जो नाम बनेगा वो क्या बनेगा ठोस ठोस ही बनेगा ठीक है जैसे कि कोई मिश्रधातु है ठीक है जैसे तोस यानी की solid और द्रव यानी की liquid, ठीक है, अब इसका नाम क्या बनेगा, ये बन जाएगा, soll, जैसे की, example, अब हम ले ले, paint, स्याही, ये सब क्या, किसका example होगा, तोस और दरव का, अब और अगर हम ले ले यहां पे ठोस और ठोस और धोस और दरव हमने ले ही लिया, अब ठोस और गैस लेते हैं, यानि solid में gas मिक्स कर देंगे, तो हमारा बन जाएगा, aerosol क्या बनेगा, aerosol, जैसे कि मैंने इसके पहले वाले question में आपको पताया था, कि aeros behavior, aerosol हो गया, जैसे कि, example मैंने आपको बताया याभी, दुआ, ठीक है, क्या हुआ, दुआ हो गया, अब ध्रव और ध्रव की बात करें, ध्रव और ध्रव की बात करें, ध्रव और ध्रव मिलाएंगे, तो क्या बनेगा, पायस बनेगा, जैसे कि, दूद, क्रीम, ठीक है, यहाँ पर यह जो पाइस का एक्जामपल है, यह पूछा जाता है, तो पाइस का एक्जामपल, यानि कि दूद किसका एक्जामपल है, तो दूद पाइस का एक्जामपल है, क्योंको इसमें द्रव और द्रव मिक्स होता है, ठीक है, सेम द्रव और गैस देखते हैं, तो मात्रा ज्यादा होती है जैसे कि हम बिलियन और विले और विलायक में देखते हैं उसी तरीके से यहां पर भी सेम कंडिशन होती है जैसे कि परिक्षपत प्रावस्था जो होती है इसमें भी मात्रा ज्यादा होती है और परिक्षपत मात्रा जो होता है वो कम मात्रा में होता ह ठीक है ऐसे ही अगर हम billion की बात करें तो billion में भी हमने यही देखा था कि billion दो चीजों से मिलकर बनता है विले और विलायक ठीक है विले और विलायक जो होता है उसकी मातरा क्या होती है ज्यादा होती है और विले की मातरा क्या होती है कम होती है ठीक है ऐसे ही परिक्षेप्त प्रावस्था में मातरा ज्यादा होती है और परिक्षेप्ण माध्यम जो होता है वो कम होती है ठीक है तो इस तरीके से क्या होता है कि ये एक पूरा का पूरा क्या बन जाता है कोलाइड के मिस्रण बन जाता, ठीक है, मिक्षर बन जाता तॉपिक है, उस विल्यन की टॉपिक में से हमारा, यह जो Qoosin है यह हमारा निकाला गया है, ठीक, क्लियर चली, अब हम इस Qoosin की तरह बढ़ते हैं तो निम्ली valley खितनी से कौन सा एक कोलाइड का उधारण नहीं है ठीक है यहां पर यह कोलाइड का उधारण नहीं है ठीक है ध्यान रखेगा उधारण नहीं है पूछा है तो सबी देखो दूध हो गया रवड हो गया पनीर हो गया ठीक है दूध हो गया रवड हो गया पनीर हो गया यह सारे के सारे कोलाइड के एक्जामप होता है क्या होता है antiseptic qol GI Bak em sep tic ca solution होता है जैसे आप लोगों ए देखा होाँगा यह ethanol और पाणी की the mascara से बना हुआ होता है और iodine को मिला कर तयार करते सच में ethanol होता है ठीख है ethanol प्लस water प्लस iodine के मिला हुआ एक mixture होता है इसको क्या करते हैं जब सरीर में कहीं पर भी घाव लग जाते हैं या कट लग जाता है तो इसको क्या करते हैं इस जगे को किटाडू रहित करने के लिए या किटाडू रहित बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है आप लोगों ने देखा होगा कि जब चोटोट लग तो पहले एक liquid रहता है जिसको बोलते हैं आयोडीन को घोल जो रहता है, यसको डिटॉल में लेकर पहले उस घाओ को साफ करते हैं ताकि वहाँपर कोई कीटाड़ू या वैक्टेरिया नारा है उसके बाद उसकाْ इलाज किया जाता है, थीक है? तो आयोडीन चिंचर कॉप्य जानन दिदी के दारा हाथ से चुन्कर या आपस भी करें क्योंकि देखिए लोही की पिन बहुत अज्ट्छा को क्वेशन है जानन दिदी का क्या करें चुंबक क्या करें धी तो यहां पर जो किस विधी यानि कि अगर हम विधी की बात करें तो चुम्ब की अपर थक करें विधी के द्वारा हम लोहे की पिनों को बालू से अलग कर सकते हैं ठीक है उसमें क्या करेंगे इस विधी में दो रोलर होता है उपर से नीचे एक रवर्ट की बैल्ट में घूमते रहते हैं इस तरीके से आप लोगोने देखा होगा यह एक बैल्ट में घूमते रहते हैं और यहां पे बालू डालते जाते हैं तो बालू डलती जाती है और चुम्बक लोही की पिनों को खीशते जाती है बाकी बालू को नीचे गराती जाती है ठीक है बस हो गया रोलर जो होते हैं अगर हम देखें उप धातु एक उन्हीं किसलों के दिख्ळों कहता है कुछ गड़ों में अधातूं के साथ समानताओं में दिखाई देते हैं ठीक है जैसे कि पी ब्लॉक के जितने भी अलिमेंट्स होते हैं ठीक है पी ब्लॉक के समू पी ब्लॉक के जो समू है जैसे कि 13 हुआ 14 हुआ 15 हुआ 16 हुआ 17 हुआ इसमें पाए जाते हैं ठीक है पी ब्ल हो गया, ठीक है, बोरॉन, सिलिकॉन, ठीक है, बोरॉन हो गया, सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, ठीक है, जर्मेनियम के बाद बोरॉन, सिलिकॉन, जर्मेनियम हो गया, आर्सेनिक हो गया, ठीक है, एंटीमनी हो गया, बिसमत हो गया, एंटीमनी हो गया, टैल्यूरियम ह और पोल नियम हो गया यहां पर हमारा ऐसंग में देखाई दे रहा है वह दो सिलीक और होगा वह क्या होगा है पामरें के आप पर यह दर चली इसका example अगर हम देखे तो इक्टरॉनों को यह आसानी से छोड़ देते हैं, ठीक है, हैओ थीक है, हेडोजनायन को छोड़ देते हैं, ठीक है, जितने भी उलेक्टरॉन्स होते हैं, अगर इनको लेना हो झोड़ना हो तो यह क्या काम करें का इनके लिए सब सीजी क्या होगा, अगर इनके और गुड़ों की बात करें तो ये नर्म होते हैं, हलके होते हैं, इनका घनाद वो गलनांग, वथनांग कम होता है, इसके अलावा इनके रासाइनिक गुड़ अगर हम देखें, तो ये छार्ध आतु होती है, वो बहुत ज़्यादा क्रियासील होती है, यानि कि बहुत जल्दी रियक्शन कर लेती है, ठीक है, क्या कर लेती है, बहुत जल्दी रियक्शन कर लेती है, ठीक, अगर हम छार्ध आतु हो की बात करें, एक्जामपल देखें, तो छार्ध आतु होती है, सबसे पहले तो हमारी सोडियम ही हो जाती है, जिसको बोलते है, एने, जो क्या होता है हमारा सोडियम याने एने सोडियम हो गया पोटेशियम हो गया रुबीडियम हो गया ठीक सोडियम हो गया पोटेशियम हो गया रुबीडियम हो गया सीजियम हो गया लीथियम हो गया यह सारी की सारी हमारी क्या है छार धातु होती है ठीक चलिए धातु है तो इन कक्षकों में क्या होते हैं, इलेक्ट्रोन होते हैं, इलेक्ट्रोन इस्थापित होते हैं, तो जो इलेक्ट्रोन होते हैं, वो किसी परमाणु से बंदेर नहीं होते हैं, यानि कि ये स्वतंतर अवस्था में होते हैं, जब स्वतंतर अवस्था में होते हैं, तो यहाँ थोस पधार्थ, ऐसे कोई स्वथ उलेक्ट्रोन नहीं होते हैं। में क्यों स्वथ-फ्थ उलेक्ट्रोन होते हैं।्यंस्यूंक होते हैं। आनतरित कर देते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर ठीक है इस वज़े से ये विद्दूत का बहन करते हैं तो अगर हम यहाँ पर देखें इसका गल्ला कम होता है तनन समर्थ होता है या मुक्त एलेक्टरोन की कारण होता है या उच्छ परमाणू घनतव के कारण होता है तो यहाँ पर अगर हमें answer देखें तो यह होगा मुक्त electron के कारण ठीक, अगर हम periodic table में by से दाई की तरफ चलते हैं तो electron बंदिता क्या होगी, कम हो जाती है, बढ़ जाती है, समान रहती है या शून्य हो जाती है, देखें, by से दाई की तरफ अगर हम चलेंगे तो electron बंदिता बढ़ जाएगी, और सबसे जादा electron बंदिता किसकी होती, fluorine की ठीक है, fluorine कहते हैं या fluorine कहते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा अब अगर हम बात करें, next की, की निमल कितमे से कौन सा तत्व लेंथेनाइट है ठीक है, क्या? लेंथेनाइट, तो सबसे पहले लेंथेनाइट या लेंथेनाइट जो होते हैं अगर हम एक पिरियोड टेवल या आवर्त साणिनी की बात करें, तो यहाँ पर 57 से 71 परमाडू संख्या तक के जितने भी एलिमेंट्स होते हैं, वो लेंथेनाइट तत्वों में समान रासाइने गुड़ होते हैं और सामोहिक रूप से उन्हें दुरलव मृदा तत्व भी कहते हैं, क्या कहते हैं? दुरलव मृदा तत्व भी कहते हैं, ठीक है? इस समू, इसी समू के तत्व को हम लेंथेनाइट कहेंगे, क्योंकि इनके रासाइने गुड़ लेंथेनम से मिलते हैं, ठीक है? मैंने आपको बता है, 57 से 71 तक के जो होते हैं, वो लेंथे नम के श्रेडी में आते हैं, जिसमें से सीरियम जो है, वो 58 नमबर की परमाणु संख्या होती है, तो लेंथे नाइट सेंखला के दूसरे स्थान पर होता है, ठीक है, इसका अगर हम दरवमान देखें, सीरियम का अगर हम बात करें, अगर हम बात करें, ठीक है, ध्यान रखेंगा जिन जिन के नाम बताते जा रहे हैं, आपको अक्टिनियम हो गया, थोरियम हो यूरेनियम, बहुत सारे, जैसे क्यूरियम हो गया, यूरेनियम हो गया, बैकेलियम हो गया, कैलिफोरियम हो गया, आइंस्टीनियम हो गया, फैरियम हो गया, मेंडेलियम हो गया, नोबेलियन हो गया, लॉरेंशियम हो गया, यह सारे क्या है, एक्टिनाइट हो गया, अब यहां पर अगर हम बात करें, क्यूरियम हो गया, उपधातु की बात करी थी, हमने अब दूसरा आ गया, जैसे कि मैंने आपको बता आ था, कि इसमे महारा उपधातु में जर्मेनियम भी था, तो इसका आंसर हमारा क्या होगा, जर्मेनियम, ठीक है, धोने का सोड़ा किसका प्रचलित नाम है, तो सोडियम कार्बोनेट, ठीक ह वो हवा से भी क्या कर लेती है आती क्रियाशील धातू होती है कि इतनी क्रियाशील होती है कि हवा में जो अक्षीजन होती है उससे भी क्रियागर के ब्लास्ट हो सकती है आजकल सडकों पर रोश्णी के लिए प्राय फीले लैम्पों का प्रयोग किया जाता है और उन लैम्प वही धोने का सोड़ा, वही होगा हमारा sodium carbonate, ठीक है, ध्यान रखेगा, question घुमा घुमा के पूछा जा सकता है, धोने का सोड़ा, अब देखे, sodium carbonate को किस सामाने तर जाना जाता है, तो soda के, धोने का सोड़ा, खिक जैसा भी बता है, तीन question हमारे sodium carbonate के उपड से आ गए है, ठी धोने का washing soda का है, bleaching powder का, washing soda वही धोने का सोड़ा, ठीक है, धोने का सोड़ा, जिसको हम sodium carbonate भी कहते हैं, इसका क्या होता है, धोने का सोड़ा जो होता है, वो कठोर पानी, यानि की कठोर, पानी की जो कठोरता होती है, यानि की calcium और magnesium chloride जो होता है, और उसको sulphate के साथ, magnesium के साथ, magnesium chloride और sulphate के साथ, ठीक, तो यह क्या कर देता है, जल की थाई का टोरता, दूर करने के लिए, washing soda का उपयोग किया जाता है, यानि की धोने का सोड़ा, ध्यान रखेगा, धोने का सोड़ा, यहाँ पर तीन नाम आ सकते हैं, washing soda, धोने का सोड़ा, या फिस sodium carbonate, ठीक है sodium carbonate, clear, धोने का सोड़ा का रासाइनिक सूतर क्या है, Na2CO3 होता है, ठीक है, Na2CO3 होता है, ठीक, Na2SO4 नहीं है, NaHCO3 भी नहीं है, CaOH भी नहीं है, Na2CO3, हमारा third question क्या है, सही है, इसमें water के molecules कितने होते हैं, 10, ठीक है, 10 mol H2O होता है, ठीक, यह थे हमारे क्या, आज के questions बाकी म मिलते हैं हमारी कलगी क्लास में, तब तक के लिए जैहन, बाकी और कुछ आप लोगों को डाउस हो, तो आप मुसे comment section में पूछ सकते हैं, और मिलते हैं हम हमारी कलगी क्लास में जैहन. झाल